प्रिय दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। पूजा रूम किस दिशा में होना चाहिए? वास्तुशास्त्र के अनुसार उत्तर पूर्व के कोण को ईशान कोण माना गया है। ईशान कोण देवताओं का स्थान माना गया है। वहीं यहाँ पर स्वयं भगवान शिव का भी वास होता है। देवगुरु बृहस्पति भी ईशान कोण में ही वास करते हैं। यही कारण है कि यह कोण पूजा पाठ और आध्यात्म के लिए उत्तम माना गया है। पूजा स्थल पर बीच में श्री गणेश की मूर्ति जरूर होनी चाहिए। मूर्ति छोटी और कम वजनी अधिक शुभ मानी गई है। ऐसा माना जाता है भगवान का मुख कभी भी दक्षिण मुखी नहीं होना चाहिए। पूरब, पश्चिम और उत्तर मुखी हो तो ये अच्छा रहता है। पूजा करने वाले का भी पूरब और पश्चिम की ओर ही मुंह होना चाहिए। पूजा घर में कोई अन्य सामान नहीं रखना चाहिए। अगर आप अपने घर में सही स्थान पर सही दिशा में पूजा स्थल बनाकर सही तरीके से पूजा पाठ करते हैं तो निश्चित रूप से वहाँ सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होगा और आपका जीवन सुखी होगा। अब हम आपको बताते हैं भूल से भी पूजा रूम कहाँ पर नहीं होना चाहिए। सीढ़ियों के नीचे कभी भी पूजा रूम नहीं होना चाहिए। वहीं शौचालय के ऊपर या नीचे भूल से भी पूजा रूम नहीं बनवाना चाहिए। प्रिय दर्शकों, अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें। धन्यवाद।